Hello everyone and welcome back to our YouTube channel. Myself Mohammad Ali, your mentor and educator for RBI Grade B exam. And guys, आज का जो वीडियो है आपका वो मैथ्स Lecture series का लेक्चर फोर्थ है। एंड अभी तक इस Lecture series में हम लोगों ने addition, subtraction, multiplication and division के सारे कॉन्सेप्ट को बहुत ही अच्छी तरीके से समझा था। उसके बाद हम लोगों ने किसी भी नंबर का स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट निकालना सीखा था। एंड गाइज, आज इस वीडियो में हम लोग वन से लेके हंड्रेड तक के नंबर के Cube निकालना सीखेंगे। उसके बाद किसी भी नंबर का Cube root निकालना सीखेंगे। So let's start this video. So सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आपको किन नंबर का Cube याद रखना है। सो अगर आप वन से लेके इलेवन तक नंबर के Cube याद रखते हो तो आपकी जो ज़िंदगी है वो थोड़ी सी मेंटॉस होगी, आपको क्वेश्चन करने में आसानी होगी। तो अगर आपको पहले ही से ही वन से लेके इलेवन तक के क्यूब्स याद हैं तो आपको मेरी तरफ से बहुत ढेर सारी शाबाशी, आप बिल्कुल राइट ट्रैक पे हो एंड आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हो। एंड अगर आपको वन से लेके इलेवन तक के क्यूब्स नहीं याद हैं तो आपको परेशान होने वाली बात नहीं है। यहाँ पे मैं आपको लिखने जा रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके उसे रट्टाफिकेशन करके याद कर लीजिए। तो बेसिकली आपका जो वन का Cube होगा वो होगा वन, टू का जो आपका Cube होगा वो होगा एट, थ्री का जो आपका Cube होगा वो होगा ट्वेंटी सेवन, आपका जो फोर का Cube होगा वो होगा सिक्सटी फोर, फाइव का आपका जो Cube होगा वो होगा वन ट्वेंटी फाइव, सिक्स का आपका जो Cube होगा वो होगा टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, सेवन का आपका जो Cube होगा वो होगा थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी थ्री, eight का जो आपका Cube होगा वो होगा आपका फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, नाइन का जो आपका Cube होगा वो होगा सेवन ट्वेंटी नाइन, टेन का जो आपका Cube होगा वो होगा वन थाउजेंड, एंड जो आपका लास्ट डिजिट है that is eleven का Cube जिसे आपको याद रखना है वो होगा वन थ्री थ्री वन। ठीक है, यह आपका वन से लेके इलेवन तक का Cube था, इसे आप याद कर लीजिए। आगे चल के जो आपके क्वेश्चन सॉल्व करने का जब टाइम आएगा तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा एंड आपका काम बहुत आसान बनाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज मूव ऑन करते हैं एंड समझते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ नंबर जिनके हम लोग को Cube निकालने हैं। तो पहला हमारा टाइप होगा वो नंबर जो हमारा वन से स्टार्ट होता है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं लाइक ट्वेल्व, थर्टीन, सिक्सटीन, नाइनटीन एक्सेट्रा। जो आपके बेसिकली इलेवन से लेके जो नाइनटीन तक के नंबर है उनके Cube हम लोग किस तरह से निकालेंगे। सेकंड हमारा जो नंबर आता है दो एंड होता है वन से, जिनके न, जिस नंबर के एंड में वन आता है लाइक twenty one, thirty one, fifty one etcetera, जिनके एंड में वन आए। थर्ड हमारा टाइप होता है जब दोनों ही डिजिट आपके सेम हो, नंबर के जो दोनों डिजिट हैं वो सेम हो, लाइक twenty two, eleven, sixty six, fifty five etcetera, ऐसे नंबर जिनके दोनों ही डिजिट आपके जो सेम हो। लास्ट टाइप हमारा जो आता है जब दोनों ही डिजिट आपके डिफरेंट हो। ठीक है, जब दोनों ही डिजिट आपके नंबर के डिफरेंट हो लाइक थर्टी टू, सिक्सटी सेवन, fifty four, इन नंबरों के Cube किस तरह निकालेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं। तो हमारा जो पहला टाइप होगा that is starts with one, वो नंबर जिनके स्टार्टिंग में वन आता है। तो हमारा जो पहला एग्जाम्पल इसके लिए होगा वो होगा सिक्सटीन। सिक्सटीन का Cube किस तरीके से निकालेंगे। सो बेसिकली जो हमारा सबसे पहला स्टेप होगा वो ये होगा कि हम लोग वन को इसी तरह लिखेंगे एंड जो सिक्स है उसको तीन बार लिखेंगे। ठीक है, इस तरह से तीन बार लिखेंगे। Then इसके पावर में हम लोग करेंगे क्या, जीरो से लेके थ्री तक की नंबरिंग में लिखेंगे फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। तो यहाँ पे जीरो वन टू एंड थ्री, ठीक है, इस तरह पावर में लिख लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो अगर वन की वन की पावर जीरो होती तो वन होगा, ठीक, सिक्स की पावर वन है तो सिक्स ही रहेगा, सिक्स की पावर टू मतलब स्क्वायर हो रहा है तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, एंड सिक्स का Cube आपका होता है टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, ठीक, इस तरह सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में करेंगे क्या, जो आपके मिडिल वाले नंबर हैं जैसे सिक्स और थर्टी सिक्स, इसको हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक, इसको टू से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब इसको टू से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे जो आपका आंसर आएगा वो आएगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में हम लोग करेंगे क्या, जो आपका ये वाला स्टेप है, ये वाला स्टेप है, ठीक, एंड ये वाला जो स्टेप है, इसके नंबर्स को हम लोग ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद जो नीचे आएगा आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पे टू हंड्रेड सिक्सटीन है तो यूनिट प्लेस का नंबर यहाँ पे लिखेंगे सिर्फ, और जो बाकी, बाकी बचा नंबर ट्वेंटी वन इसको यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करेंगे। तो यहाँ पे ट्वेंटी वन लिखेंगे, ट्वेंटी वन थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू को ऐड करेंगे, six one seven seven two nine, nine यहाँ पे लिखेंगे, बाकी का जो नंबर बचेगा उसको हम लोग कैरी कर देंगे। तो थ्री टू फाइव और फाइव और सेवन ट्वेल्व, तो यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। तो ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और सिक्स थर्टी, तो जीरो यहाँ लिखेंगे, थ्री यहाँ ले आएंगे, थ्री वन फोर हो जाएगा। तो आप सिक्सटीन का जो Cube हमारा आएगा वो आएगा फोर जीरो नाइन सिक्स, ठीक है। आप कैलकुलेटर में भी चेक कर लो, आपका आंसर यही आ रहा होगा। अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एंड हमारा जो सेकंड एग्जाम्पल होगा वो होगा थर्टीन। हम लोग थर्टीन का Cube निकालते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो पहला स्टेप हम लोग करते थे, वन को ऐसे लिखेंगे, थ्री थ्री एंड थ्री। Then हम लोग लेफ्ट टू राइट पावर को इंक्रीजिंग फॉर्म में लिखेंगे। तो जो हमारा पहला होगा वो होगा जीरो, फिर then one, then two, then three. इसके बाद हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे वन की पावर जीरो वन होता है, थ्री की पावर वन थ्री हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन आएगा, एंड थ्री का Cube करेंगे ट्वेंटी सेवन आएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग करते क्या थे, जो मिडिल वाले नंबर होते थे उनको टू से मल्टीप्लाई करते थे। तो यहाँ पे भी हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स आएगा, नाइन टू ज़ा एटीन आ जाएगा। फिर हम लोग इस वाली लाइन को और इस वाली लाइन को ऐड करते थे। तो जब ऐड हम लोग करेंगे तो यहाँ पे सेवन को यूनिट प्लेस पे हम लोग एज इट इज़ उतार लेंगे, एंड जो बचा हुआ नंबर होगा ये होगा, इसको हम लोग कैरी कर देंगे। तो यहाँ पे टू आएगा, नाइन टू इलेवन, इलेवन और एटीन आपका ट्वेंटी नाइन होता है, तो नाइन यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ पे कैरी कर देंगे। तो आपका थ्री टू फाइव और सिक्स इलेवन होता है, वन यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ पे कैरी कर देंगे, और यहाँ पे वन वन टू आएगा। तो आपका जो थर्टीन का Cube आएगा वो आएगा टू वन नाइन सेवन। आप कैलकुलेटर में चेक कर सकते हो, आंसर आपका एग्जैक्ट यही आएगा। नाउ मूव ऑन करते हैं, हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट समझते हैं, दैट इज वो नंबर जिनके एंड में वन आता हो। तो इसके लिए हमारा जो सबसे पहला एग्जाम्पल होगा वो होगा थर्टी वन। हम लोग थर्टी वन का Cube निकालेंगे। तो इसके लिए सबसे पहला स्टेप हमारा होगा, इस नंबर को हम इस तरह लिखेंगे थ्री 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 वन, ठीक। नेक्स्ट स्टेप हम लोग करते क्या थे, अभी तक हम लोग क्या करते थे कि लेफ्ट टू राइट हम लोग पावर इंक्रीजिंग में रखते थे, पर अब राइट टू लेफ्ट रखेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग थ्री टू वन एंड जीरो लिखेंगे, ठीक। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आपके थ्री की Cube आपको होता है ट्वेंटी सेवन होता है, थ्री का आपका स्क्वायर होता है नाइन होता है, थ्री की पावर वन थ्री होगी और वन की पावर जीरो वन ही रहेगा, ठीक। अब नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करते थे, बाकी सारे स्टेप सेम रहेंगे, मिडिल वाले जो नंबर्स हैं उनको हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देंगे एंड जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा आपका आएगा सिक्स एंड एटीन। अब इसको हम लोग ऐड कर देंगे, ये वाला ये वाला स्टेप और ये वाला ऐड कर देंगे। तो इसको हम लोग ऐड करेंगे तो आपका आंसर आएगा, यहाँ पे यूनिट प्लेस पे वन है तो वन यहाँ लिख देंगे और थ्री और सिक्स नाइन हो जाएगा एंड एट नाइन और एटीन आपका होगा ट्वेंटी सेवन, तो सेवन यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ पे कैरी करेंगे और ट्वेंटी सेवन और टू नाइन हो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। तो आपका आंसर आएगा जो थर्टी वन का जो Cube आपका आएगा वो आएगा टू नाइन सेवन नाइन वन। आप इसे कैलकुलेटर में भी चेक कर सकते हो, आपका आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट यही आएगा। हम लोग एक और एग्जांपल लेके इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं एंड नेक्स्ट हमारा जो एग्जांपल होगा दैट इज फिफ्टी वन, ठीक है। हम लोग फिफ्टी वन का Cube निकालेंगे तो हम लोग सबसे पहले स्टेप में क्या करते हैं, फाइव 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 वन लिखते हैं, ठीक है। एंड सेकंड स्टेप हम लोग क्या करेंगे, यहाँ left to right decreasing power में लिखेंगे, तो यहाँ पे थ्री टू वन जीरो, ठीक है। इस तरह लिखने के बाद इसको सॉल्व कर लेंगे तो फाइव का जो Cube होता है वो होता है वन ट्वेंटी फाइव, फाइव का स्क्वायर होता है आपका ट्वेंटी फाइव एंड फाइव का पावर वन होता है फाइव और ये वन रहेगा। देन अब जो आपका मिडिल वाला जो बीच वाले नंबर है दोनों, इसको हम लोग टू से मल्टीप्लाई करते हैं नेक्स्ट स्टेप में, तो इसको टू से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। देन इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी होता है एंड फाइव टू ज़ा टेन होता है। अब जो ये वाला है और ये वाले है, इनको ऐड कर देंगे नंबर को। इनको जब ऐड करेंगे तो यहाँ पे यूनिट प्लेस पे वन ही है, सब वन यहाँ लिख देंगे एंड फाइव वन टेन फिफ्टीन, फाइव यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ बच रहा है, यहाँ पे कैरी कर देंगे। ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी सेवेंटी फाइव और वन सेवेंटी सिक्स होता है, तो सिक्स यहाँ लिखेंगे एंड बाकी का सेवन यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। और वन ट्वेंटी फाइव और सेवन आपका होता है वन थर्टी टू, तो आपका जो फिफ्टी वन का जो Cube आएगा वो आपका आएगा one three two six five one. आपका कैलकुलेटर में चेक कर सकते हो, आंसर ये आएगा। एंड यहाँ पे आप सोच रहे हो कि टाइम ज़्यादा लग रहा है, बट ये आपको मैं बहुत धीरे धीरे सॉल्व कर रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आए। एग्जाम टाइम में जब आपको एक बार ठीक ठाक प्रैक्टिस कर लोगे आप एग्जाम के लिए, अब जब ढेर सारे बार आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आप with in five to six second में इसको आराम से सॉल्व कर लोगे, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा। नाउ मूव ऑन करते हैं, हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को समझते हैं, दैट इज जब दोनों ही डिजिट आपके सेम होते हैं तो हम लोग किस तरह सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने एग्जाम्पल लिया है ट्वेंटी टू, ठीक है। ट्वेंटी टू का हम लोग Cube करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला हमारा स्टेप ये होगा कि इन दोनों में से कोई भी नंबर, क्योंकि दोनों सेम है तो किसी एक नंबर को यहाँ पे लिखिए चार बार, ठीक है, चार बार इस नंबर को लिखिए एंड इसका Cube कर दीजिए, ठीक है, हर नंबर का Cube करिए।
ठीक, इस तरह से करेंगे। और इसके बाद Cube निकाले, सॉल्व करिए तो टू का Cube होता है eight, eight, eight and eight. And जो यहाँ पे जो मिडिल वाला नंबर है, जो दोनों नंबर है, बाकी सारे स्टेप हमारे सेम होंगे। इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू से मल्टीप्लाई करेंगे आपका सिक्सटीन एंड ये भी सिक्सटीन। Then हमारा बाकी के स्टेप आपको पता ही है कि ये इस ये वाले स्टेप को और इस वाले स्टेप को ऐड करना है। तो हम लोग जब इसको ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा ये एट आएगा, सिक्सटीन आपका ट्वेंटी फोर होता है, फोर यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ ले जाएंगे, और सिक्सटीन और टू, सिक्सटीन एट और टू आपका हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पे सिक्स यहाँ लिखेंगे, टू यहाँ ले जाएंगे, एट और टू आपका टेन होगा। तो आपका जो ट्वेंटी टू का जो आपका Cube आएगा वो आएगा आपका वन ज़ीरो सिक्स फोर एट। ठीक है, आप कैलकुलेटर में भी देख सकते हो, आपका आंसर एकदम एग्जैक्ट यही आ रहा होगा। इसको हम लोग एक और एग्जांपल लेके समझते हैं इस कॉन्सेप्ट को। सेकंड हमारा जो नंबर होगा, एग्जांपल होगा, वो ये होगा सिक्सटी सिक्स का Cube. हम लोग अब सिक्सटी सिक्स का Cube निकालते हैं। तो एज it हम लोग पहले स्टेप में सिक्स नंबर को इस तरह से लिखेंगे तीन चार बार, then हम इसको Cube कर देंगे। ठीक, Cube करेंगे तो आपका जो सिक्स का Cube होता है वो होता है two hundred and sixteen, two hundred and sixteen, two hundred and sixteen and two hundred sixteen. फिर जो हमारा मिडिल के दोनों नंबर हैं इसको हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों को, ठीक, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको six two twelve, two hundred three, two four, four thirty two, ये भी फोर थर्टी टू हो जाएगा। Then हम लोग इसको ऐड कर देंगे इन दोनों स्टेप को। जब ऐड हम लोग करेंगे तो ऐड में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे यूनिट प्लेस को इस तरह लिखते हैं, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, बाकी का जो बचा नंबर है उसको हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। तो, तो आपका two hundred and sixteen, twenty one और फोर थर्टी टू को हम लोग जब ऐड करेंगे तो सिक्स नाइन यहाँ पे आएगा, बाकी का आपका three two five one six और सिक्स सिक्सटी सिक्स यहाँ पे कैरी चला जाएगा। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, two hundred sixteen, four thirty two and sixty six को ऐड करेंगे तो आपका ये आ जाएगा ट्वेल्व और फोर्टीन, फोर यहाँ लिखेंगे, बाकी के नंबर कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपका सिक्स फोर टेन हो जाएगा और one eleven, three two four two six one seventy one, यहाँ पे सेवेंटी वन आ जाएगा, तो सेवन एट टू। ठीक, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा आपका two eight seven four nine six. आपका जो सिक्सटी सिक्स का Cube आएगा वो आपका आएगा two eight seven four nine six. आप चाहे तो कैलकुलेटर में देख लोगे, आंसर आपका यही आएगा। एंड गाइज आपने देखा मैंने सिक्सटी सिक्स का जो Cube है वो कितनी जल्दी एंड कितने एफिशिएंटली निकाल लिया। बट अगर यही मैं मैनुअली सॉल्व करता तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, एंड ये भी गारंटी नहीं कि आंसर सही निकलता है नहीं निकलता, क्योंकि एग्जाम में और तरीके का प्रेशर होता है, टाइम का प्रेशर होता है, एंड जब टाइम कम हो रहा होता है तो हमसे सिली मिस्टेक्स होती हैं। बट इस मेथड को अगर आप फॉलो करोगे आपसे कोई भी सिली मिस्टेक नहीं होगी, एंड एक प्रैक्टिस के बाद आप विद इन टेन सेकेंड कोई भी किसी भी नंबर का Cube एंड Cube root निकालने लग जाओगे। Now move on करते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जब आपके नंबर के दोनों ही डिजिट डिफरेंट हो तो आप कैसे इसको Cube निकालोगे। तो यहाँ पे जो मैं आपका एग्जाम्पल ले रहा हूँ वो ले रहा हूँ थर्टी टू का Cube आप किस तरीके से निकालोगे। सो बेसिकली आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला याद रखना है। यहाँ पे आपको याद रखना ए Cube, ठीक है, then A square B B square A and B cube, ठीक है। ये आपको फॉर्मूला याद रखना है, ठीक। इसमें आपका जो ए होगा वो ये होगा पहला डिजिट एंड बी आपका होगा ये वाला नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे आपका ए की जगह हम लोग थ्री लिखेंगे, थ्री का Cube, then ए स्क्वायर है तो आपका थ्री का स्क्वायर इंटू बी है आपका नॉर्मल तो टू लिख देंगे, देन बी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर इंटू ए है आपका थ्री लिख देंगे एंड बी का Cube आपका टू का Cube. अब इसे सॉल्व करते हैं, आपका थ्री का Cube आपका ट्वेंटी सेवन आएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन एटीन आएगा, फोर ट्वेल्व आएगा एंड टू का Cube एट आएगा। इसके बाद हम लोग जो बाकी के स्टेप करेंगे, अभी तक जैसे करते हैं वो सेम स्टेप यहाँ पर रिपीट होगा। बीच वाले जो दो नंबर हैं इनको हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। इसको टू से मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स और ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर। इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, इस वाले इसको इसको ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे जब ऐड करेंगे एट को एज इट इज़ लिख देंगे और ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर आपका थर्टी सिक्स होता है तो सिक्स यहाँ लिखेंगे, थ्री यहाँ लिखेंगे। देन आप थर्टी सिक्स, एटीन एंड थ्री को ऐड करोगे तो सेवन और फिफ्टी सेवन आएगा, तो सेवन यहाँ लिखेंगे, फाइव यहाँ ले जाएंगे एंड ट्वेंटी सेवन और फाइव आपका होता है थर्टी टू, तो आपका जो Cube निकल के आएगा थर्टी टू का वो निकल के आएगा थ्री टू सेवन सिक्स एट। इस कॉन्सेप्ट को हम लोग एक और एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। सेकंड जहाँ पे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ वो ले रहा हूँ हम लोग सेवेंटी टू का Cube निकालते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो मैंने फॉर्मूला आपको बताया वो लिखता हूँ, A cube, A square B, B square A and B cube, ठीक। यहाँ पे आपका जो ए होगा वो आपका सेवन होगा, बी आपका हो जाएगा वो टू होगा। अब हम लोग वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देते हैं एंड सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे ए की जगह हम लोग सेवन लिखेंगे तो सेवन का Cube, ठीक, देन सेवन का स्क्वायर इंटू टू, टू का स्क्वायर इंटू सेवन एंड टू का Cube, ठीक। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसको Cube निकाल लेंगे तो थ्री फोर्टी थ्री और seven seven forty nine, forty nine into two आपका हो जाएगा ninety eight and two the four और ट्वेंटी एट एंड ये आपका एट आ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग करते क्या थे, जो बीच के जो मिडिल नंबर हैं दोनों उनको हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देते थे। जब इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे एट टू ज़ा सिक्सटीन, नाइन टू ज़ा एटीन, वन नाइन्टी सिक्स और ये आपका एट टू ज़ा सिक्सटीन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप हम लोग इस वाले और इस वाले नंबर को ऐड कर देते थे। जब हम लोग इसको ऐड करेंगे आपका आंसर आएगा, ये आएगा एट आएगा और एट और सिक्स आपका फोर्टीन होता है and five two seven one eight यहाँ पे कैरी हो जाएगा। एट एट सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन और सिक्स आपका ट्वेंटी टू होता है, टू कैरी जाएगा, नाइनटीन और वन ट्वेंटी और ट्वेंटी वन और थर्टी, तो यहाँ पे थर्टी आपका कैरी चला जाएगा और थर्टी और थ्री फोर्टी आपका हो जाएगा थ्री सेवेंटी थ्री। तो आपका जो सेवेंटी टू का Cube निकलेगा वो निकलेगा three seven three two four eight, ठीक है। सेवेंटी टू का आपका जो Cube निकलेगा वो ये निकलेगा, आप कैलकुलेटर से चेक कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इतनी बड़ी वैल्यू की मैंने इतने आसानी से आपका Cube निकाल दिया है। मैनुअली आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इसको निकालने में एंड I am sure आपसे कहीं ना कहीं मिस्टेक होगी एग्जाम प्रेशर में। तो इस कॉन्सेप्ट को फॉलो करिए, इस मेथड को फॉलो करिए, बहुत ही आसान एंड बहुत ही अच्छा मेथड है। बस आपका इसमें प्रैक्टिस चाहिए, आप एक बार प्रैक्टिस कर लोगे इसका ठीक ठाक टाइम बार तो आप बहुत ही आसानी से बहुत ही विद इन टेन सेकेंड आपका इसका आंसर निकालने लग जाओगे।
अब मूव ऑन करते हैं, हम लोग समझते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को, दैट इज़ हमारा Cube root. किसी भी नंबर का Cube root हम लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने पहला एग्जांपल यहाँ लिखा है वो है 6859, इसका हम लोग Cube root किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो हमारा जो पहला स्टेप होगा वो ये होगा, हम लोग नंबर को एज इट इज़ लिखें 6859, ठीक। एंड यहाँ पे अब मैं आपको यहाँ पे पिछले पहले स्लाइड पे मैंने आपको क्यों बोला था आपको 1 से लेके 11 तक के Cube याद रखने हैं, यहाँ पे हम लोग को समझ में आएगा। तो यहाँ पे जल्दी से फटाक से मैं आपका Cube लिख देता हूँ। तो 1 का Cube आपका 1 होता है, 2 का आपका होता है 8, 3 का आपका होता है 27, 4 का Cube होता है आपका 64, 5 का Cube होता है 125, 6 का Cube होता है आपका 216, 7 का Cube होता है आपका 343, 8 का Cube होता है आपका 512, 9 का Cube होता है आपका 729 एंड 10 का Cube होता है आपका 1000 एंड 11 का Cube आपका होता है 1331, ठीक। अब आपको समझ में आएगा कि आपको Cube क्यों याद रखना है एंड आपकी ज़िंदगी कैसे मेंटोस बनेगी। तो हमारे सबसे पहले स्टेप में आपको करना क्या है, लेफ्ट हैंड साइड से जो 3 नंबर होंगे उनका पेयरिंग बनानी है, ठीक। 3 नंबर की पेयरिंग बनानी है एंड ये देखना जो आपका यूनिट प्लेस पे नंबर है वो किसके Cube में एंड नंबर में आ रहा है। तो आप देख सकते हो आपका जो 9 है वो आपका 9 के Cube के एंड नंबर में 9 आता है, तो हम लोग चुपचाप यहाँ पे 9 लिख देंगे, ठीक है। 9 लिखने के बाद अब जो बचा हुआ नंबर है दैट इज़ ये 6, ये हम लोग को देखना किसके Cube के बीच में आ रहा है। तो आप 6 देख सकते हो आपका 1 और 2 के Cube के बीच में नंबर आता है। तो यहाँ पे जो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू है दैट इज़ 1, इसको यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे। तो आपका जो Cube root निकल के आएगा वो 6859 का Cube root निकल के आएगा 19। तो बेसिकली 19 का Cube करेंगे तो आपका 6859 आएगा एंड 6859 का Cube root निकालेंगे तो 19 आएगा। इसको थोड़ा सा और हम लोग अच्छे से समझते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है दैट इज 19683, इसका Cube root किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले इसी तरह से नंबर को लिख लेना है 1968 एंड 3 एंड सेकेंड स्टेप हमें करना क्या है, लास्ट के 3 डिजिट का पेयर बना लेना है। पेयर बनाने के बाद हमें देखना है कि 3 किसके टेबल के, सॉरी Cube के बीच में आता है। तो आप देखो कि यहाँ पे आपका थ्री सेवन के Cube के बीच में 343 लास्ट डिजिट में आता है, तो यहाँ पे चुपचाप 7 को लिख लेना है। नेक्स्ट स्टेप हमें देखना है कि 19 किसके Cube के बीच में आता है। तो 19 यहाँ पे आप देख सकते हो आपका 8 और ट्वेंटी, थ्री के Cube के बीच में आता है। तो यहाँ पे हम लोग टू हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है, सबसे छोटा वाला डिजिट लिखते हैं। तो आपका 27 का जो Cube root Cube निकल के आएगा वो 19683 आएगा, या 19683 का जो Cube root निकल के आएगा वो 27 निकल के आएगा, ठीक है। एंड गाइस जो यहाँ पे मैंने थर्ड क्वेश्चन लिखा है दैट इज 110592 का Cube root क्या आएगा, इसको आपको सॉल्व करना है एंड कमेंट में मेंशन करिए कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। So guys that's all for today. I hope आपको वीडियो के सारे पॉइंट समझ में आ गए हों एंड अगर अभी भी कोई डाउट हो या क्वेरी हो तो उसे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, हम उसे सॉल्व करेंगे। एंड गाइस अगर आप rbi grade b exam की प्रिपरेशन कर रहे हो एंड आपको एक ऐसे इकोसिस्टम की रिक्वायरमेंट है जो आपकी होलिस्टिकली हेल्प कर सके, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे हम टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। And thanks for watching this video. All the best for preparation. Good bye.